Hello students, how are you? Hope you all are good. So student, आज जो हम पोम पढ़ने वाले हैं वो किसके बारे में? सेंटा क्लॉज के बारे में है। सो, आज हमारी पोम का नाम है Santa Claus comes. The poem is about the coming of Santa Claus and how he says Merry Christmas to all. So आज जो हम ये पोम पढ़ने वाले किसके बारे में? सेंटा क्लॉज के बारे में है और वो आकर किस तरीके से सबको मैरी क्रिसमस विश करते हैं। A good time is approaching. I wish it were here, the very best time in the whole of the year. अब जो ये छोटे छोटे बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। क्यों? क्योंकि क्रिसमस आने वाला है और अब वो क्या करे कि जल्दी से वो समय आ जाए जब सेंटा क्लॉस हमारे घर आएंगे और वो बड़ी ही बेसब्री से इस दिन का पूरे साल इंतज़ार करते हैं। I am counting every day on my fingers and thumbs the weeks that should pass before Santa Claus comes. और बच्चे कहते हैं कि मैं इन दिनों का इंतज़ार जो है उंगलियों पे गिन गिन कर करता हूँ और वीक पास होते जाते हैं कि कब जो है सेंटा क्लॉस हमारे भी घर पर आएंगे। When the first snow flakes begin to come down and the wind whistles sharp, I will not mind the cold. अब जो जितने भी सारे बच्चे वो सेंटा क्लॉस का इतनी एक्साइटमेंट में इंतज़ार कर रहे हैं कि कब सेंटा क्लॉस आएंगे और सेंटा क्लॉस कब आएंगे जब जो है स्नो गिरने लगेगी और जो ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगेगी। इतनी ठंड होने के बाद भी बच्चे जो है ठंड से परेशान नहीं है क्योंकि वो किसका वेट कर रहे हैं? सेंटा क्लॉस का वेट कर रहे हैं। Though my fingers are numb because it brings the time nearer when Santa Claus approaches and say Merry Christmas. अब जो है ये बच्चे हैं सेंटा क्लॉस का इतना इंतज़ार करें कि इतनी ठंड में उनकी जो ये फिंगर है वो नम हो चुकी है। नम मीन्स सुन पड़ जाना, ठीक है। तब भी, भी उनको ज़्यादा ठंड का कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा क्योंकि वो सेंटा क्लॉस का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब जो है दिन करीब आएंगे और सेंटा क्लॉस आएंगे और जो है सबको मैरी क्रिसमस विश करेंगे। So student, hope you like this poem and इसके आगे का रिवीजन आप लोग खुद कीजिए।